कीवा इंडस्ट्रीस द्वारा पेश है कीवा 4G Quantum Magnetic Resonance Analyzer अध्यनों में पाया गया है कि प्रदूशन में विद्धी के कारण तनाफ और गती हीन जीवन शैली ने मनुश्यों को स्वास्ति संबंधी विभिन समस्याओं से ग्रसित कर दिया है जिनमें मोटापा, रितिकी समस्याओं, पाचन समस्याओं, मधुमें, उम्र बढ़ने के कारण बढ़ती स्वास्ति समस्याओं, डिप्रेशन, अस्थमा, आदिश शामिल है अगर समय पर इसका पता चल जाए तो शरीर में किसी भी तरह की मेडिकल बिमारी का इलाज किया जा सकता है हाला कि ऐसा भी नहीं है कि कोई भी बिमारी शुरुवाती दौर में अपने होने का संकेत हमें नहीं देती वे सिर्दर्थ, बदंदर्थ वगेरा के रूप में हमें अपनी मौचूद्की का संकेत देती है लेकिन अपने रोचमर्णा की जिंदगी में फसा हुआ इंसान डिस्प्रेन और क्रोसीन लेकर अपना काम चला लेता है आम तोर से इस तरह की छोटी मोटी तकलिफें इस तरह से ठीक भी हो जाती है लेकिन कभी-कभी मामला बिगड़ भी जाता है ऐसे में लोग यह कहते हुए पाई जाते हैं कि काश पहले इस बिमारी में पता लग जाता अक्सर कहते हैं कि इलाज से बहतर बचाव है और इसलिए कई लोग शरीर की चांच समय समय पर कराते रहते हैं लेकिन ऐसी मेडिकल चांच आम आत्मी के लिए बहुत महगी होती है और इनमें काफी समय भी लग जाता है पहले जांच कराओ फिर घंटो रिपोर्ट की वेट करो बिमारी का पता लगाने की अध्भुत मशीन खुशी की बात है कि कीवा इंडस्टिस ने एक अध्भुत मशीन बनाई है जो जट से पूरे शरीर की जांच कर देती है कीवा इंडस्टिस लेकर आया है कीवा 4G Quantum Magnetic Resonance Analyzer कीवा 4G Quantum Magnetic Resonance Analyzer एक उच्च तकनीक नमाचार है जो चेकित्सा, जैव सूचना विज्ञान, इलेक्ट्रिकल इंजिनरिंग और अन्य विज्ञानों का सबसे अच्छा सन्योजन करता है एक चमतकारी जांच मशीन है, जो केवल 2 मिनट में शरीर की 43 स्वास्ति रिपोर्ट निकालती है इस जांच में शरीर के खून की जांच से लेकर सेक्स समस्याओं का विवरन भी शामिल है ये केवल समस्याओं ही नहीं दर्शाती, पर उनसे निपटने का हल और रोकने का समाधान भी बताती है इससे कोई दर्द नहीं होती, क्योंकि कोई भी रेडियेशन नहीं पढ़ती और ना ही खून निकालना पड़ता है ये उनक इलेक्ट्रोनिक उपकरन वैज्ञानिक विशलेशन के लिए मानव कोशिकाओं के कमजोर चुम्ब की शेत्र को इकठा करता है जिससे किसी भी व्यक्ति की स्वास्ति स्थिती और मुख्य समस्याओं का विशलेशन और निर्धारन होता है और मानक रोकथाम की सला भी उपलब्द कराता है इसके लब अंगों के वर्तमान में स्वास्ति की स्थिती बताता है और भविश्य के लिए सुझाव देता है विभिन भीमारियों को शुरुआत में बता देता है जिससे उनकी रोकथाम की जा सके बड़े वेवहारिक सरल और सस्ते तरीके से स्वास्ति रिपोर्ट प्रदान करता है जल्दी ही स्वास्ति परिनाम प्रदान करता है और आसान एवं सरल उप्योग के साथ घ्राकों की घोपनियता का सम्मान करता है केवल तो मिनट में 43 स्वास्ते रिपोर्ट निकालता है ये कैसे काम करता है मानव शरीर से निकलने वाले इलेक्ट्रो मेगनेटिक तरंग संकेत मानव शरीर की विशिष्ट स्थिती के बारे में बताते हैं और ये इलेक्ट्रो मेगनेटिक तरंग संकेत शरीर की विभिन स्थितियों के दोरान भिन होते हैं। यदि हम इन विशिष्ट विद्यों चुम्ब की तरंग संकेतों को निर्धारित कर सकते हैं, तो हम शरीर के स्वास्ते और जीवन की स्थिति निर्धारित कर सकते हैं। ये उन्नत Electronic System वैज्ञानिक विशलेशन के लिए मानव कोशिकाओं के कमजोर चुम्ब की शेत्र को इकठा करता है और अपने संधर्पित डेटाबेस के साथ प्रती एक अंकी तूला करता है जिससे किसी व्यक्ति की स्वास्थे सिती का विशलेशन और निर्धारन होता है और म जिन में यह शामिल है इसका इस्तेमाल कई जगहों पर किया जा सकता है जैसे मसाच सेंटर, हेल्थ क्लब, नैदानिक केंद्र, हेल्थ केर शॉप्स, वेल्नेस सेंटर, ब्यूटी सेलून आपको इसमें मिलेगा एक मुख्य मशीन, उसके साथ USB केबल, टेस्ट रॉड, सीडी, USB, फ्लेश डिस्क यानि डॉंगल और एक पुस्तक सोची उप्योग के लिए देशा निर्देश जब कम्प्यूटर की बिजली न चल रही हो तो निरिक्षन करें कि क्या कम्प्यूटर, सेंसर, प्रिंटर और अन्य उपकरन अच्छी तरह से जुड़े हुए हैं अपने कम्प्यूटर में CD और डॉंगल डालें कम्प्यूटर और मशीन के साथ काले तार को कोनेक्ट करें लाल बत्ती चल जाएगी मशीन के साथ सफे तार कोनेक्ट करें नीली बत्ती चल जाएगी फिर कॉन्टम हेल्थ एनलाइजर का सेटप इंस्टॉल करें अन्य सभी एप्लिकेशन प्रोग्राम बंद करें और टेस्टिंग के लिए कॉंटम रेजोनेंस मैंनेटिक एनलाइजर खोलें परिक्षन किये गए व्यक्ति की मूल स्थितियों यानि नाम, लिंक, जनमतिति आधी की जांच करें और रिकॉर्ट करें प्रोप स्टिक को अपने हाथ में पकड़ें, लेकिन आपके लिंके अनुसार, पूरुष इसे अपने बाएं हाथ में रखें और महिला इसे अपने दाहिने हाथ में पकड़ें फिर परिक्षन शुरू करने के लिए Start बटन पर क्लिक करें पूरा होने के बाद आप रिपोर्ट को सेफ कर सकते हैं प्रति एक शब्द का विवरन समस्याओं के सुझावों के साथ-साथ प्रति एक रिपोर्ट के नीचे दिया गया है यदि आप रिपोर्ट का प्रिंट लेना चाते हैं तो सबसे नीचे ऑप्षन प्रिंट पर क्लिक करें यदि आप अधिक परिक्षन जारी रखना चाते हैं तो ऑप्षन रिटर्न पर क्लिक करें और उसी चर्णों का पालन करें यदि आप बाहर निकलना चाहते हैं तो उपर दाइं और दिये गए ओप्शन से एग्जिट कर क्लिक करें परिक्षन किये गए व्यक्ति के लिए महत्वपूर निर्तेश इंस्टोलेशन से पहले एंटी वाइरस दी एक्टिवेट करें शराब और कॉफी न पिएं स्वास्ति उत्पादों का सेवन न करें और कोशिश करें कि परिक्षन से दो दिन पहले दवा न लें परिक्षन से दो दिन पहले नियमेद जीवन और सामाने नींद लें गहन गतिविदी के बाद परिक्षन से एक से दो घंटे पहले आराम करें परिक्षन अर्द उपवास में किया जाना चाहिए धीले और गरम कपड़े रखें परिक्षन से पहले शरीर से धातु वस्तु और संचार उपकरन निकाले बोले नहीं और परिक्षन के दोरान स्थिर स्वास ले बार बार परिक्षन न करें अगली बार परिक्षन करने के लिए कम से कम एक सप्ता का अंतरालते क्योंकि नेमत रूप से परिक्षन हाईकारक हो सकता है। व्यक्ति परिक्षन भोजन से एक घंटे पहले या बाद में किया जाना चाहिए। सभी धातु की वस्तुएं, हैंटफोन, पोकेट कम्प्यूटर आधी को हटा दें। जूते और मोजे निकालें। कलाई और टक्णों के चारों और सभी 24 परिक्षन बिंदुओं को खुला रखें। महिलाओं को अपने मासिक धर्म के दोरान टेस्ट नहीं लेना चाहिए। जिन मरीजों में पेस्मेकर लगा होता है, उन्हें इस टेस्ट को करने से मना किया चाता है। क्योंकि कॉंटम से निकलने वाले फिक्वेंसी पेस्मेकर या शरीर के किसी भी अन्य इलेक्ट्रोनिक उपकरन के साथ हस्तक शेप कर सकते हैं। धन्यवाद।